जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। उम्मीद करते हैं कि आपकी रेलवे ग्रुप डी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी और रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम आपके बहुत अच्छे से जा रहे होंगे और अगर आपका एग्जाम आने वाले फेजेस में है तो उसके लिए आपकी तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से हो चुकी होगी और अगर आपका एग्जाम हो गया है तो आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा गया होगा। ये सारी शुभकामनाएँ, ये सारी उम्मीदें हम आपसे करते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यहाँ पर जयपुर जोन का जो कट ऑफ है वो क्या रह सकता है और साथ ही साथ हम आपको पूरे के पूरे डेटा एनालिसिस करके सारी चीज़ें बताएंगे। और इसके बाद जब भी यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट आएगा उस दिन आप मैच कर लीजिएगा हमारी कट ऑफ और यहाँ पर जो रेलवे ग्रुप डी की कट ऑफ उस टाइम पर जाएगी वो दोनों कट ऑफ यहाँ पर सेम रहेंगी या फिर नहीं रहेंगी। हम आपको पूरी तरह से 100% श्योर होकर ये कह रहे हैं कि कट ऑफ जो है आपका इसके आसपास ही रहेगा, जैसा कि हम आपको आज बताने जा रहे हैं। तो यहाँ देखिएगा, सबसे पहले तो यहाँ देखिए आरआरबी अजमेर ने ये एग्जाम लिया था जब 2018 का जो ग्रुप डी हुआ था तब इसे आरआरबी ने लिया था, यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने लिया था। और इस बार जो एग्जाम ले रहा है वो आरआरसी ले रहा है, यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट सेल इस बार एग्जाम ले रहा है और 2018 में आरआरबी ने ये एग्जाम को लिया था। तो आरआरबी जो है अजमेर आता है और आरआरसी जो है यहाँ पर जयपुर आता है। तो यहाँ देखिए, जब 2018 में ये वैकेंसी निकाली गई थी इसमें तब टोटल पोस्ट जो थी अजमेर से वो टोटल पोस्ट थी 4755 और टोटल फॉर्म जो अप्लाई किए गए थे वो किए गए थे 12.5 लाख, यानी कि 12.5 लाख फॉर्म यहाँ पर अजमेर जोन से अप्लाई किए गए थे। तो उस टाइम पर जो पर सीट कंपटीशन निकल कर आता है तो 263 का, 263 का पर सीट कंपटीशन उस टाइम पर एक सीट के लिए, यानी कि 263 कैंडिडेट यहाँ पर फाइट कर रहे थे। और अटेंडेंस अगर हम मान लेते हैं, यहाँ पर अटेंडेंस अगर 60% के आसपास भी रही होगी तो यहाँ पर देखिएगा उस टाइम का जो कट ऑफ था, और ये बिल्कुल ऑफिशियल कट ऑफ है जो कि हम आपको बता रहे हैं सन 2018 की जो ग्रुप डी है उसका। अब यहाँ देखिएगा, और ये जो कट ऑफ है ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन था और ये जो कट ऑफ हम आपको दिखा रहे हैं ये पीईटी के लिए है। किसके लिए है? ये पीईटी के लिए है। पीईटी के बाद आपको पता है कि एक और कट ऑफ बनता है यहाँ पर फाइनल मेरिट के लिए। अब यहाँ पर देखिए जो 2018 का कट ऑफ आपका रहा है वो रहा है, जनरल का कट ऑफ देखें तो यहाँ पर 73.73 का कट ऑफ रहा है। ओबीसी का जो कट ऑफ रहा है यहाँ पर जयपुर जोन से 70.10 और एससी का जो कट ऑफ रहा है 63.37 का कट ऑफ रहा है और एसटी का जो कट ऑफ रहा है 60.62 का कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिला 2018 के अंदर। अब बात करते हैं यहाँ पर 2019 में जब ये वैकेंसी आई तो आरआरसी इसको ले रहा है, तो आरआरसी जयपुर ये हो गया। तो यहाँ देखिए टोटल पोस्ट जो निकाली गई हैं इस बार वो कितनी निकाली गई हैं, 5249 पोस्ट इस बार टोटली यहाँ पर निकाली गई हैं। टोटल फॉर्म यहाँ से अप्लाई किए गए हैं 9,61,027 फॉर्म यहाँ पर जयपुर जोन से अप्लाई किए गए हैं। पर सीट कंपटीशन की बात करें तो 183 का है और 2018 में देखें तो 263 का पर सीट कंपटीशन था। देखिए मैं इसे यहाँ आपके सामने लिख देता हूँ ताकि आपको ध्यान रहेगा। तो 263 का कंपटीशन 2018 में था, यानी कि 263 कैंडिडेट एक सीट के लिए फाइट कर रहे थे। लेकिन इस बार 2019 वाली वैकेंसी के अंदर 183 कैंडिडेट यहाँ पर एक सीट के लिए फाइट कर रहे हैं। अब अटेंडेंस की बात करें तो देखिए हमने यहाँ पर जो आपको कहा है कि 60%, और इस बार आपका जो ये कट ऑफ हम आपको बता रहे हैं ये विदाउट नॉर्मलाइजेशन बता रहे हैं, यानी कि आपके रॉ मार्क्स के ऊपर मैं आपको ये कट ऑफ बता रहा हूँ। रॉ मार्क्स आपके कम से कम इतने तो होने ही चाहिए। और ये जो कट ऑफ हम आपको बता रहे हैं ये आपको बता रहे हैं पीईटी के लिए, ध्यान रखिएगा, और विदाउट नॉर्मलाइजेशन। अगर हम कट यहाँ पर अटेंडेंस आपकी मान लेते हैं 60% हो जाएगी, हालांकि जो आपकी अटेंडेंस अभी तक देखने को मिल रही है 60% तो किसी भी जोन से यहाँ पर आपकी अटेंडेंस नहीं जा रही है। अटेंडेंस यहाँ पर 50% के आसपास जा रही है और कहीं-कहीं तो यहाँ पर 50% से भी कम की अटेंडेंस यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो फिर भी हम एक मोटा मोटा आइडिया यहाँ पर 60% का ले लेते हैं कि 60% कैंडिडेट यहाँ पर ओवरऑल एग्जाम को देने वाले हैं। अगर आप मानकर चलिए 60% स्टूडेंट यहाँ पर इस एग्जाम को दे लेते हैं तो यहाँ देखिए आप देखिएगा 5 लाख प्लस, लगभग 5.5 लाख स्टूडेंट हो जाते हैं 60%, यानी कि 9,61,000 का 60% क्या हो जाता है, 5.5 लाख के आसपास यहाँ पर बैठता है। तो 5.5 लाख कैंडिडेट इस एग्जाम को देंगे, तो इसीलिए यहाँ पर पर सीट कंपटीशन तो आपका वैसे ही कम हो गया, जब 5.5 लाख हो जाएगा तो इसीलिए आप बिल्कुल भी मत घबराइए, क्योंकि देखिए 183 का ये अभी दिख रहा है किस पर, 9,61,000 पर, लेकिन जब आप इसे 5.5 लाख से कैलकुलेट करेंगे तो आपका पर सीट कंपटीशन यहाँ पर कम हो जाता है। तो इसीलिए बिल्कुल भी आपको नहीं घबराना है और यहाँ ज़्यादा अटैम्प्ट करने की कोशिश नहीं करनी है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको जितने क्वेश्चन पर आप बिल्कुल एक्यूरेट हैं, यानी कि अगर आप मान लीजिए यहाँ पर 60 क्वेश्चन पर एक्यूरेट है, यानी कि 60 क्वेश्चन अगर आप बिल्कुल सही कर पा रहे हैं तो आप बहुत अच्छे खासे यहाँ पर एक अच्छे खासे लेवल पर पहुंच गए हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर 80 कर रहे हैं और 80 के में से अगर आप 30 यहाँ पर नेगेटिव कर देते हैं तो फिर आप यहाँ पर बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि यहाँ पर आपको अपनी एक्यूरेसी बनाकर चलनी है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको सिर्फ एक्यूरेट क्वेश्चन जो है उन्हीं पर ही फोकस करना है। अब यहाँ पर देखिएगा तो 5.5 लाख लोगों से ही आपका यहाँ पर पर सीट कंपटीशन है, यानी कि 5.5 लाख लोग ही यहाँ पर एग्जाम देने वाले हैं, ऐसा हम मान के चलते हैं 60% के अकॉर्डिंग, हालांकि इससे भी कम लोग होंगे तो आपका पर सीट कंपटीशन यहाँ कम हो जाएगा। अब यहाँ देखिए आपका जो कट ऑफ यहाँ जाने वाला है, कट ऑफ जो आपका रहेगा लगभग लगभग इतना ही रहेगा जो हमने बताया है, इससे ऊपर आपका कट ऑफ पीईटी के लिए नहीं जाएगा। तो यहाँ देखिए जनरल का जो कट ऑफ है वो 74 रहेगा और ओबीसी का जो कट ऑफ है यहाँ पर 71 रहेगा। इस कट ऑफ के अंदर आप प्लस थ्री और माइनस थ्री कर लीजिएगा, यानी कि यहाँ पर कट ऑफ प्लस थ्री हो सकता है या माइनस थ्री हो सकता है, यानी कि 2-3 नंबर ऊपर जा सकते हैं या 2-3 नंबर नीचे हो सकते हैं। तो ओबीसी के लिए जो कट ऑफ है वो 71 का हो गया, ईडब्ल्यूएस के लिए कट ऑफ हो गया 69 का, और एससी के लिए कट ऑफ हो गया जयपुर जोन से 64 का, और एसटी के लिए जो कट ऑफ हो गया वो हो गया यहाँ पर 62 का। मैं अभी भी आपसे ये कह रहा हूँ कि आपको जो ये पर सीट कॉम्पिटिशन दिख रहा है, ये पर सीट कॉम्पिटिशन इतना नहीं रहेगा, ये कम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ अटेंडेंस यहाँ पर 60% भी नहीं जा रही है। तो इसीलिए अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए, और अगर आपका एग्ज़ाम हो गया है तो अब टेंशन मत लीजिए, और आने वाले फेजेस में, आने वाले शिफ्ट में अगर आपका एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम को अच्छे से देकर आइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।